हाई एवरिवन वेलकम बैक टू मिस्टर स्मार्ट टेकनिकल अगर आप रीचार्ज और बिल पेमेंट करने के लिए फोन पे आप रीचार्ज के आपको यूज करते हो तो आपके लिए एक बैड न्यूज है क्योंकि फोन पे रीचार्ज में आप रीचार्ज और बिल बेल आइकन कोल पे प्रेस कर देना ताकि जब भी वीडियो डालूं आपको नोटिफिकेस्टे मिल सके तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और फोन पे और फ्री चार्ज की तरब से आने वाले नए चार्ज के बारे में डिटियल के साथ जान लेते हैं सो गज मैंने फोन पे की एप को ओपन कर लिया है और आपका ज्यादा टाइम वेस्ट नहीं करूँगा डायरेक्ट आपको यहां पर बता दूँगा कि किस परकार आपको चार्जे लग रहे हैं और इन चार्जे से आप कैसे बच सकते हो तो फोन पे की अंदरा अगरा आप रीचार्ज करते हो तो आपको यहाँ पे चार्ज देने पढ़ेंगे जैसे आपके Mobile रिचार्ज करते हैं mobile recharge पे click किया, यहाँ पे कोई भी number type कर लेते हैं, number type करने बाद आपको plan choose करना है कि कितने रुपे का आपका recharge करना है, तो मैं यहाँ पे 249 का choose कर लेता हूँ, फिर यहाँ पे नीचे कुछ continue वे थे, 249 लिखा है तो इस पे click करते हैं, फिर यहाँ पे आप देख सकते हो, मैंने 24 249 का recharge select किया, बट 2 रुपे का मेरे को यहाँ पे charge देना पड़ रहा है, तो किस चीज़ का जार लग रहा है, वो देख लेते हैं, view amount प्रेक का पे click करते हैं, तो हमें यहाँ पे दिखाया गया है कि platform fees यहाँ पे ले रहा है, phone पे हमसे, जो कि 249 का recharge करते हैं, तो 2 रुपे का हमसे यहाँ पे charge लिया जा रहा है, तो अधर application में आप देख सकते हो, जिसे Amazon, Paytm, इनसे करते हो, तो उल्टा आपको case back मिलता है, किसी परकार का charge नहीं लिया जाता है, बट phone पे, यहाँ पे हम जैसे phone पे से recharge करते हैं, AJ platform के तोर पे यह 2 रुपे का हमसे charge ले रहा है, और मै यहाँ पे try किया था, DTS का करके उस पे किसी परकार का charge नहीं लग रहा है, only mobile recharge अगर आप यहाँ से करते हो, तो आपको 2 रुपे का charge देना पड़ रहा है, तो यहाँ पे आप देख सकते हो, अगर चार लग रहा है, तो इससे तो आप बच नहीं सकते, तो इसकी जगह आप other किसी application को use कर सकते हो, जैसे Amazon हो गया, Amazon से अगर आप कोई recharge अगरा करते हो, तो वहाँ पे आपको अच्छा कासा caseback भी मिलता है, अब देख लेते हैं, free charge पे, bill payment पे यहाँ पे कुछ charges लग रहे हैं, किस परकार लग रहे हैं, वो भी माँ आपको यहाँ बता देता हूँ, तो इसमें मेरे को कुछ यहाँ पे charges दिखाए, वो भी बहुत ज़्यादा है, यहाँ पे charges दिखाए, जिस परकार phone पे में 2 रुपे था, बट इसमें 2 नहीं था, इसमें 20-25 रुपय का charge दिखा रहा था, तो मैं यहाँ पे electricity select कर लेता हूँ, जैसे electricity select करते हैं, यहाँ पे कुछ किसी परकार का यहाँ पे चार नहीं लिया जा रहा है, बट यहाँ पे number change करके हम करते हैं, तो आपको दिखा देता हूँ, यहाँ पे मैं दूसरा number select कर लेता हूँ, यह continue करते हैं, continue जैसे करोगे, यह bill amount आप देख सकते हो, 284 रुपय का है, जरूरी नहीं है, किसी का 1000 किसी परकार का चार नहीं लग रहा है, बट अगर आप credit card से payment करना चाहो, तो जैसे इस पर click करोगे नीचे आप देख सकते हो, 284 रुपय का हमारा यह bill है, बट यहाँ पे 297 रुपय दिखा रहा है, और यहाँ पे click करके देखोगे, तो convenience fees लग रहा है, 0.50% plus 18% GST भी लग उसी के amount का GST लगता है, तो आप देख सकते हो, इस परकार आपको 134 रुपय यहाँ पे extra लग रहे हैं, जिस परकार आपको जितने amount का ज्यादा का bill होगा, उसी परकार आपको यहाँ पे charges देने होगी, So guys, इन charges से बचने के लिए आप other किसी आपका use कर सकते हो, जैसे Paytm, Google, Amazon, उन पे आपको किसी परकार का charge नहीं देना उटता है, उल्टा, आपको यहाँ पे कुछ ना कुछ case-back जरूर से मिलता है, उमिद करता हूँ यह वीडियो आपको पसंद आए होगा, वीडियो पसंद कर देना ताक कि जब भी वीडियो डालू आपको नोटिफिकेसे मिल सेके, thank you for watching this video, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में